देओल परिवार में अब धर्मेंद्र, सनी देओल और बॉबी देओल के बाद Karan Deol भी फिल्मों में एंट्री ले चुके हैं और अपनी पहली फिल्म पल पल दिल के पास करने के बाद अब अपने होम प्रोडक्शन की फिल्म अपने की सीक्वल की तैयारी में जुटे हुए हैं। इस फिल्म का निर्देशन अनिल शर्मा करेंगे, जिन्होंने इससे पहले अपने फिल्म का भी निर्देशन किया था। वहीं इस परिवार के एक और गुणी एक्टर की बात करें तो पिछले दिनों रिलीज जे एल फिफ्टी फिल्म में वो अपना जलवा दिखा चुके हैं। इस टाइम ट्रैवल फिल्म में लोगों ने उन्हें काफी पसंद किया था। ये एक्टर हैं अभय देओल। अब एक बार फिर से दो देओल्स एक साथ काम करने के लिए तैयार हैं, लेकिन हम अपने फिल्म की बात नहीं कर रहे हैं जहां सनी देओल, धर्मेंद्र, बॉबी देओल और Karan Deol सब साथ में नजर आने वाले हैं, बल्कि हम बात कर रहे हैं साउथ की एक और फिल्म की जिसे हिंदी में रीमेक किया जाएगा और इस फिल्म के लीड रोल्स में होंगे अभय देओल और Karan Deol. जी हां, चाचा भतीजे की इस कॉम्बिनेशन वाली फिल्म का निर्माण करेंगे अजय देवगन और इस बार उन्होंने फिल्म का डायरेक्शन देवेन मुंजाल को सौंपा है, जो शाहरुख खान के साथ चलते चलते और ओम शांति ओम फिल्म में काम कर चुके हैं, लेकिन अभी तक उन्होंने सिंगल हैंडेड किसी भी फिल्म का निर्देशन नहीं किया है। तो इस बार ये मौका उन्हें अजय देवगन दे रहे हैं। साउथ की ये फिल्म जिसका हिंदी रीमेक किया जा रहा है, इसका नाम है ब्रोशवेरे वरुरा। ये कहानी है तीन दोस्तों की जो जब कभी कोई अच्छा काम करने जाते हैं उनसे कोई ना कोई गलती हो ही जाती है। जब उनकी गलतियां बढ़ने लगती है तब शुरू होता है एक रोमांचक सफर। इसी सफर को अब अजय देवगन हिंदी दर्शकों के लिए बनाने की तैयारी में लगे हैं। फिल्म में दो और मेल एक्टर्स की तलाश जारी है और इसके साथ साथ एक फीमेल एक्ट्रेस को भी ढूंढा जा रहा है। फिलहाल Karan Deol Apne 2 की शूटिंग की तैयारी में जुटे हैं, जिसमें वो एक बॉक्सर की भूमिका निभाएंगे। इस फिल्म की शूटिंग अगले साल गर्मियों तक शुरू हो जाएगी और वहीं अजय देवगन भी रकुलप्रीत सिंह और अमिताभ बच्चन के साथ हैदराबाद में फिल्म मेडे की शूटिंग कर रहे हैं और अगले मंथ ही वो अपनी फिल्म मैदान के बचे हुए शूट को भी कंप्लीट करने वाले हैं। इसी प्रकार की तमाम जानकारियों के लिए हमारे साथ जुड़े रहिए। नमस्कार।